नमस्क्राइब दोस्तों आप शुवी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के डेली राशी भल की बारे में जिया दोस्तों आज के दिन करों की दिदिकेशी होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इनका शुर आपकी राशी रहना होगा और कौन-कौन से कारे आपके लिए भागी इशारी होगे या शमय आपका लब लाइब के शारीगा श्वास्त करियर और धन के जिदिकेश रहेंगी इन शभी की महत्पून जान करेंगी तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें उश्य पले दोस्तों चैनल पर जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को भी प्रेश कर लें यह आपकी राशी के ऑफिसियल चैनल है तो इन्हें सब्सक्राइब चरूर करें तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं पुझता है जब कोई मुश्य दुनिया में महबत बची कहां मुश्कुरा देता हुमें और आद आ जाती है मा अपने माता पिता के मन से निकला हुआ अशिरभाद जन्व जन्मांतर तक हमारी रक्षा करता रहता है दोस्तों माबाप की दवाई की परची अकसर खो जाती है पर लोग वसियत के कागजात बहुत ही शमाल कर रखते हैं पूरी दुनिया भी जीत कर यदि माता पिता का दिल नहीं जीता तो वा जीत ही हार की शमान है दोस्तों खुझ किसमत होते हैं वे लोग जिने मा की आचल की छाओ मिलती है सितल उसके पर्ष में हर परस्तिती से आई है और दूसरी शारी दुनिया को छोड़कर तुम्हारे पास आई है दोस्तों उस घर के किसी काम में कभी बरकत नहीं होती जिस घर में मा तो चलिए इसी की साथ बात करते हैं आज की राश्यफल की देनी राश्यफल दोसों याश्यफल में कड़ी महनत और परिक्षा का शमय होगा याश्यफल में आप अपने दिंचरिया में कुछ बदलाव लाने का प्रयाश कर रहे हैं वे आपके लिए फायदे मन्द भी शाविद होंगी कुछ शमय आत्म केंदरित होकर अपने बारे में चिंतन में शमय को दित करें आपको कई उलजेवे शवालों काईब में जवाब प्राप्त होगा शादि दोसों यश्मी अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोसों यश्मी आकारण ही मने में कुछ उदासी जीसी इस्तिती भी रह शकती है पेसे कि उदारी शमदी लेंदें ना करें दोसों यश्मी इन बातों पर आपको ध्यान रखना चाहिए नईदी की शम्मनियों के शाथ किज़ी भी परकार की गलत फेहमी उत्पन होने से आपसी सम्मन भी खराब हो चकते हैं योजनाई बनाने के शाथ साथ उन्हें कारी रूप देना भी आपके लिए यश्मी आवश्च होंगी आपको नज़राएगा तो परिवार के लिए किशी को आपके शायता की जरुत भी होँषक्ती है तो उनको मदद करने शिफ पहले आपको अपनी शम्मता को पाचानना चाहिए क्योंको दोस्तों यश्य आपकी आर्थी जुती में भी कमी आशकती है आपकी आर्थी जुती में भी गिरावटा शकती है तो दोस्तों जितना आपके पास छमता है जितना आप चाह सकते हैं कि इतना हम देश शकते हैं इतना मदद कर सकते हैं तो दोस्तों उतना ही आप यश् आपके लिए जिसम होगे दोस्तों आपको बदा दें कि यश्मी आपके श्वेंग के द्वारा ही लिएगे निरले ज्यादा उचित रहेंगे दूसरों पर निर्भर यश्मी आप पर ना रहें यह जो श्मय है आपके लिए अपने व्यक्तित्तों और प्रश्ण डैल्टी को निखारने का श्मय होगा और इनमें काफी हद तक आपको प्लब्धी भी हाशिन होगी प्रतु दोस्तों अपने एहम के ऊपर नेंतर रखें इस बात पर आपको गौर करें और इसकी वज़ाशी आपको जो है मान आने होशकती है तो दोस्तों इसे कारियों श्मी आपको जादे की मन में बढ़ रहा तनाव आपके लिए तकलिप का कारण होगा यह समय है किसी विस्वे में सोचते समय आपको यह ध्यान रखना है कि केवल आप अपने विचारों में ही खो रहे हैं जिसके वज़शे आपको प्रस्तिती में कटना या नजरा रही है या फिर सच मे अपने इनी बातों पर आपको गौर करना चाहिए इसको प्रांद दोस्तों यह में आपके लिए आपको बता दे कि समाजिक विद्या में आपका दिखता श्रमे भी वतित होगा परिवार में चल रही अश्वस्ता को दूर करने के लिए आप कुछ महतपुन कदम भी यह में उठाएंगे किसी शुप्चिम्टकों का अशिरवाद आप पर शुप कमने आपको वर्दान की तरह महसुत होगा पड़ुस्यों के शाथ किसी प्रकार की अन्बन रह शक्ती है तो दोस्तों संब्दों में खटास ना अने दे किसे से बातचित करते शुमें अपने शब्दों कर ना करें इसको प्राहन दोससों आपके लिए जो समोंगे आपके दीनचे लिए जो समोंगे दोस्तों आपको बता दे कि हर बात और हर नियुले में शमल कर आगे बढ़ने पर यष्मि आपको जो है सफलता प्राप्त होगा अभी तक आपने जो भी लक्शी रखे थे उनक इस बात को भी आप समझे इशक disgraung आपके लिए डिंजिर के लिंघ लिए दोस्तों अब को पता दे कि अपने ही बाहरे में सोचें पता अपने लिए ही काम करें इस बात पर आपको इश्मी ध्यान देना चाहिए आपको कोई महत्पुन उप्लब्दी भी इश्मी हासिल होने वाली है कुछ पारविरिक विवाद भी सुझाने के लिए शमय अनुकुल है शंतान के सिक्चा और केरिया से सम्मधित किशी महत्पुन निरले पर बिचार में वर्ष भी इश्मी होगा प्रतु दोस्तों अकाश्मी की कुछ इसे खर्चे सामने आएंगे जहां पर कटोती करना शंभव नहीं होगा यसमी बहुत अधिके सोच विजार करके अपने कारियों को अनजाम दे अनवश्यक ही किसी की वज़़े से दिंच्रिया अस्त व्यस्त भी हो शकती है तो दोस्तों यश्मे शावधा रहना होगा इश्कुपरान दोस्तों यश्मे आपके लिए जिसमोंगे आपको पता दे कि आपका दिक्तर ध्यान पेशे से समधित बातों में ही अटका होगा काम करने के बाउजुद भी पेशा ना देख पाना आपको इसमे थोड़ा सा तकलिक भी देश सकता है जिन लोगों से उधार लिया है उनको वापस करने के लिए पतन आपके दोरा यश्मे किये भी जाएंगे आपको केवल ध्यान और अगरता से अपने लक्ष को प्राप्त करने की कोशिश करनी है इसको पराण दोस्तों यश्मे अगर आपके केरियर को लेकर बात करें अर्थात आपके वहिशा की तो दोस्तों यश्मी अपनी कार्षमता को शाबित करने के लिए बहुत अधिक संगर्ष और प्रिश्णम आपको करना होगा कुछ चुनोतियों भी आपके शामने आने वाली है सरकारी श्वारत वेक्तियों के लिए समय जो है बहुत ही महत्पुन होंगे और आपके उपर श्वारत में महत्पुन कारेबार भी आने की वज़श्य आपके जिमिदारी भी बढ़ सकती है इश्कुप्रावन दोस्तों यश्मे आपके केरियर के लिए जो समयोंगे व्यक्तिकत बातों के वज़श्य काम को नजनदाज भी यश्मे किया जा सकता है तो दोस्तों यश्मे इन पर ध्यान दे इसके साथ ही दोस्तों यश्मे आपके वज़श्य के लिए जयसंदाज होंगे आपको बता दे कि पारिवर वज़श्य कर्तेश में अच्छी तरह से इँन्हे जा पड़तार जरूर कर ले दोस्तों ये आपके केरेर के लिए इसमें बहुती महत्पून शायुद होंगे और काम से समझेद परतने भी इसमें आपको बढ़ाने होंगे जिसके वज़र से आर्थिक आवक भी बढ़ेगी और आपकी जो आर्थिक इसमें शुदरने वाली है इसको परान दोस्तों ये आपके केरेर के लिए जिसम होंगे आपको बता दे कि दोस्तों कारेट शेतर में नविकरन शुमंदी कुछ योजनाए बनेगी और ये बदलाव आपके लिए आपके बिजनस के कामों में शफलता देगा दोस्तों अपनी महत्पुन चीज़ों की देखवाल स्वेंक करें दोस्तों पर विश्वास करना इसमें आपके लिए ज्यादा ठीक नहीं होगा किसी पारिवरिक वैस्ता को जाशे जो ये कुछ महत्पुन काम भी इसमें रुख सकते हैं परदो यह भी ध्यान रखें कि छोटी से लपरवाई से कोई बड़ा ओडर भी हान से निकल सकता है या फिर डिल कैंसील भी हो सकती है तो दोस्तों येश्व में लपरवाई करना आपके लिए नुक्षान दाइक हो सकता है इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए इसको प्रावदों से येश्व में अगर आपकी लव लाइफ को लिकर बात के नर्थात आपके पारिविक जोन की तो दोस्तों येश्व में दामपते जोन में शुदार आएगा दामपति जोन मदूर रहेगा यो अवर्ग वेर्थ की मौज मस्ती में श्मी बरवात ना करें तथा अपने केरियर फर आपको दिहान देना चाहिए साथी दोस्तों यश्मी में आपके निदले की प्रति पार्टनर की नाराजगी भी थोड़शी बढ़ सकती है कभी के बेश्चा हो शकता है इसको प्रावन दोस्तों यश्मी में आपके लव लाइफ के लिए जो समोंगे आपको बदा दे कि पती पतनी की बहतर शमाज़स भी बना रहेगा दोस्तों के साथ मेले मिलाप दिन को और भी खुश्टमा बनाएगा इसके साथ दोस्तों यश्मी में आपके लव लाइफ के लिए जो समोंगे आपको बताते कि अपनी भावनों को पार्टनर के शमने व्यक्त करना आपके लिए थोड़ा शाँ मुस्किल हो सकता है लेकिन दोस्तों कोसिस अर करेंगे तो यह भी हो सकता है इसको प्रांदो से यश में अपनी किसी भी समय स्याक को जवन साती अत्वा घर के अनुभवी व्यक्ति से अवश्य सेयर करें आपको उचित शमाधान भी प्राप्त होगा बचे अपनी पढ़ाई के प्रती जो है सजक रहें उनका आपको यश में ध्यान रहना चाहिए इसको प्रांदो से यश में आपके लव लाइफ प्लीज समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि पत्री पत्री के बीच किछी वज़े से थोड़ी बात बात भी हो शकती है क्योंको दोस्तों बदलते गरों की चाल में ये भी प्रवाव आपके जोन पर देखने को मिलेंगे दोस्तों बहतर होगा कि एक दूसरे की भावनों को समझे और अपना शमार करें दोस्तों एक दूसरे का शम्मान ही दोनों की प्रेम शम्मनों को और भी मदू रुखेंगे प्रेम शम्मनों में पढ़गरता रहेंगी इसको पराँ दोस्तों यह शम्में अगर आपकी स्वास्त को लेकर बात के नर्थाद आपकी हैल्थ की तो दोस्तों यश्मी थकान तो जैसे नसों में खिचाव और दर्द की समस्या रह शक्ती है योगा और व्याम आपको इसमें करना चाहिए यह आपका उत्ता मिराज होगा इसके साथ दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लिए खुले वामें शमी बिताना भी आपके मनर को प्रश्टा देगा कि इसको प्रणद से यह में आपके स्वास के लिए दोस्तों आपको बदा दे यूद्व आपका श्वास यह में उत्तम रहेगा फिर भी अपनी खान पंध द्रिया को शंतुलित बनाकर रखना आपके लिए अत्यंता आउश्य होंगे तो दोस्तों यह इन बातों पर गोर क और ये आपके स्वास्त के लिए हैं भैतर होंगे इसको प्रांदुत्य यश्मे आपका भागेशाली रंग रहेगा गुलाबी और भागेशाली अंक रहेगा पांच